आज मैं आपको एक ऐसे टूल के बारे में बताने वाला हूं जो बेस्ड है Artificial intelligence पर और आपके द्वारा टाइप किए गए टेक्स्ट को कन्वर्ट करता है स्पीच में। लेकिन इस टूल में कुछ ऐसे फीचर्स हैं जिसकी वजह से ये आगे चलकर बैन हो सकता है। इस वीडियो में आगे बढ़ें इससे पहले मेरे द्वारा बनाई गई एक आर्टिफिशियल कैरेक्टर आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती है।
Thanks for watching. Please support our efforts, creativity, and innovation. So don't forget to like and subscribe.
इस टूल का नाम है ElevenLabs। इसका डोमेन नेम है elevenlabs.io। आपको अपना वेब ब्राउजर ओपन करना है और टाइप करना है elevenlabs.io। इसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी से एक फ्री अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे ही आप एक फ्री अकाउंट क्रिएट करेंगे आपको हर महीने एक लिमिट मिलेगी, वो है टेन थाउजेंड कैरेक्टर्स की। यानी कि आप हर महीने टेन थाउजेंड कैरेक्टर्स को स्पीच में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो भी जिसके लिए आपको एक भी पैसे पे नहीं करने। मीन्स ये फीचर आपको फ्री में मिलने वाला है। अब मैं बात कर लेता हूं उस फीचर के बारे में जो आगे चलकर बैन होने वाला है। ओके, आप स्पीसीज सिंथेसिस में जाएंगे तो ये आपका इस पेज पर हमें काम करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है ऐड वॉइस। यहाँ पर देखो प्री डिफाइंड वॉइस है, कुछ आर्टिफिशियल कैरेक्टर्स के नेम है, एडम, एंटोनी, अर्नोल्ड, ठीक है ना, ये नेम है। लेकिन यहाँ पर है option add voice. Add voice option से क्या होता है कि आप किसी की भी वॉइस अपलोड कर सकते हैं। दुनिया या वर्ल्ड की कोई भी फेमस लीडर या सेलिब्रिटी की आवाज़ यहाँ पर अपलोड करें, इसके बाद उसकी आवाज़ में आप कोई भी मैसेज जनरेट कर सकते हैं। तो हो सकता है कुछ लोग इसका निगेटिव यूज कर सकते हैं, हेट स्पीच को, ठीक है ना, हेट स्पीच को, स्पीचीज को फैलाने में सोशल मीडिया यहाँ से जनरेट कर लिया, फिर सोशल मीडिया में उसको फैला रहे हैं। तो ये एक ऐसा फीचर है जिसकी वजह से हो सकता है कि आगे चलकर ये बैन भी हो जाए, क्योंकि इस फीचर की मदद से आप किसी की भी आवाज़ में आप मैसेज जनरेट कर सकते हैं। लेकिन समस्या क्या है कि ये फ्री जो वर्जन है इस सॉफ्टवेयर का, वहाँ पर ये फीचर अवेलेबल नहीं है। अगर आपको इस फीचर को यूज करना है तो आपको इसका पेड वर्जन यूज करना होगा, जो कि बहुत महंगा नहीं है। ओके, सो हम इसके फ्री वर्जन में काम करेंगे। यहाँ पर यह है आर्टिफिशियल कैरेक्टर्स कि आपको किसकी आवाज़ में मैसेज जनरेट करना है। तो मैंने चूज कर लिया एडम। यहाँ पर है वॉइस सेटिंग कि कैसी स्टेबिलिटी चाहिए, तो स्टेबिलिटी लगभग ये सेटिंग ऐसे ही रहने दीजिए, बाद में आप चाहें तो प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर वो आप टेक्स्ट लिख सकते हैं जिसको आपको जनरेट करना है। चूंकि मंथली आप जनरेट कर सकते हैं लगभग दस हज़ार कैरेक्टर, तो मेरा जो लिमिट बची है वो है साढ़े आठ हज़ार की, लेकिन एक बार में लगभग ढाई हज़ार कैरेक्टर्स का एक मैसेज आप जनरेट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। मैंने ये लिखा, इसको चूज़ किया और ये टेक्स्ट लिखा हुआ है। अब मुझे जनरेट करना है तो मैं क्लिक करूंगा जनरेट बटन में। जैसे ही जनरेट बटन में क्लिक करूंगा ये मैसेज जनरेट हो जाएगा।
Text to speech is a type of assistive technology that reads digital text aloud. It's sometimes called read aloud technology.
Okay, इसके अलावा आप अगर चेंज करना चाहें तो यहाँ पर इसकी वॉइस चेंज कर सकते हैं। मैंने इस पर बेला चूज कर लिया। इसके बाद इसको मैं फिर से जनरेट करता हूँ।
Text to speech is a type of assistive technology that reads digital text aloud. It's sometimes called read aloud technology.
ठीक है, तो इस तरीके से आप अपना मैसेज जनरेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ये डाउनलोड लिंक आ रहा है, यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एम पी थ्री फाइल में ये पूरा वॉइस मैसेज जनरेट हो जाएगा। फिर आप जैसे चाहें वैसे इसका यूज़ कर सकते हैं। ये जो मेरी Artificial intelligence बेस्ड जो कैरेक्टर थी जिसने आपसे रिक्वेस्ट की थी चैनल को सब्सक्राइब करने की, शायद आपने कर भी दिया होगा, वो मैसेज भी मैंने जनरेट किया था इसी टूल का यूज़ करके। तो ये था हमारा आज का वीडियो। जल्दी आएंगे हम किसी नेक्स्ट टूल के साथ। Thank you.